Hello everyone, welcome to my channel Delhi Tarot और ये है reading, yearly reading उन लोगों के लिए जो January से लेकर December तक किसी भी महीने की 8, 17 या 26 तारिक को जन्मे हैं तो अगर आप 8 January को, 17 February को, या 26 March को जन्मे हैं ये सिरफ एक example है किसी भी महीने की अगर आप ये 3 तारिक को आपका बर्थ हुआ है तो आप ये देखेंगे कि ये reading उनके लिए है और ये numerology tarot reading है और general tarot reading है उन लोगों के लिए जो इन dates को जिनका बर्थ हुआ है अब इस reading में हम सबसे पहले आपकी overall energies चेक करेंगे और आपके जो angel messages है, goddess messages है वो चेक करेंगे और आपका money का status भी देखेंगे कि money career finances को लेकर ये साल कैसा रहेगा और इसके बाद हम आपकी इसमें tarot reading भी करेंगे जिससे हमें ये पता लगेगा कि in detail आपकी situation क्या चल रही है तो चलिए बढ़ते हैं उन लोगों की तरफ जो इन तारीक को जिनका बर्थ हुआ है तो सबसे पहले मैं आपको energy के बारे में बताऊंगी, फिर angel messages के बारे में, tarot reading के बारे में और reading के end में मैं आपको कुछ ऐसे numbers दूँगी जो आपके लिए इस साल काफी लखी साबित होंगे तो इस साल जो शुरुवाती आपके 7-8 महीने हैं वो थोड़े mix है उसमें एक card है आपका broken heart का देखें overall reading के जो cards मेरे सामने हैं उसमें basically ये है कि ये साल financial purpose से तो आपका काफी balanced year है लेकिन emotional level पर या mental health level पर इस साल आपको कहीं न कहीं balance की काफी हद तक जरूरत है रिष्टो को संभालने की चाहे वो personal level पर हो चाहे professional level पर हो आपके near and dear one के साथ आपको relationship की और अपने खुद के mental emotional health को handle करने की need बहुत ज़ादा है financially, opportunity wise, expansion wise आपका ये साल बहुत ही अच्छा है तो सबसे पहले हम card देखेंगे broken heart का ये card हमें ये बताता है कि कहीं न कहीं आपके किसी बहुती close relationship से या तो आपका break up हुआ है या काफी major differences आए है अब क्यूंकि ये एक general reading है तो reading में ये आप देखेंगे कि जो intuition है मेरी वो ये बताती है कि professional नहीं बट कि जो आपके personal relationships है उसमें ये दरार आने की काफी हद तक संभावना है आप ये देखेंगे कि जो आपके maybe बहुत close है या आपके relationships है या आपके कोई marriage purpose है या आपका कोई love relationship है उसमें आप देखेंगे कि कहीं न कहीं उस दरार से या उस gap से या उस misunderstanding से या उस miscommunication से या दूरियों से आपके मन में mental और emotional आपको थोड़ा सा आगात मिला है तो इसी लिए आपको angels का clear message है कि इस साल आपको अपनी हिम्मत, courage और patience बनाए रखना है यही एक main तरीका होगा अपने relationships को handle करने का और तीसरा कार्ट जो है वो आपका ying और yang का है इसका यह मतलब है कि काफी चीज़े mix and match रहेंगी कभी अच्छी, कभी average कभी average तो कभी उतनी अच्छी नहीं रहेंगी तो आपने neutral रहना है, balance रहना है और किसी भी चीज़ को लेके बहुत जादा judgmental नहीं हो रहा है और assumptions नहीं पाल नहीं है कई बार हम assumptions पाल लेते हैं कि यह तो ऐसा होगा वो तो वैसा होगा या हमने ऐसा क्यों किया, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए जब हम खुद से भी judgment पाल लेते हैं या खुद से भी assumptions रख लेते हैं तब भी हमारा मन दुखता है तो आप neutral रहें लोगों के लिए, अपने लिए अपने near and dear ones के लिए और ये जो relationship का मुझे थोड़ा stress period दिख रहा है ये generally आपका सिरफ 6-7 महीने का है तो मोटा मोटा आप ये देखें कि अगले साल के शुरुवाती के कुछ महीने ही आपके थोड़े से average है उसके बाद आपकी सारी चीजे balance better होना शुरू हो जाएगी और अगर मैं आपके angel cards देखूं तो वो बहुत ही अच्छे cards है कोई भी situation हो angels का आपके लिए clear message है कि there is nothing to worry किसी भी चीज को लेके आपको किसी भी प्रकार की चिंता करने कि जरूरत नहीं है क्योंकि थोड़े समय की बात है फिर वो चीजे जरूर balance हो जाएगी और क्योंकि ये number आप देखिए जो number 8, 17 और 26 होता है इन number के लोगों का कोई भी काम वैसे भी delay होता है क्योंकि ये शनी का number है Lord Shani का, Saturn का जिसमें moment हमेशा slow होगी और moment हमेशा delayed moment होती है तो इसको handle करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप YouTube पर जाएं और Shani के बीज मंत्र को Google करें जब आप उसके कई सारे वीडियो जाएंगे आप बहुत fast version ना लें आप बहुत slow version लें उसका Shani के बीज मंत्र के कई सारे वीडियो हैं उनको आप एक या दो मिनट को सारे वीडियो को एक एक दो दो बार सुनें जो YouTube वीडियो आपको Shani मंत्र का बीज मंत्र का सबसे अच्छा लग रहा है आप उसको डाउनलोड कर लें और उसको एक दिन में कई बार आप सुनें एक तो आपके लिए रेमेडी ये है दूसरी रेमेडी ये है कि इस नंबर के लोगों को हर शनिवार को अगर पॉसिबल हो हमेशा शनिवार को शनिमंदिर जरूर जाना चाहिए ताकि आपको आपके नंबर लौड शनि की आपको special blessings भी मिले और support भी मिले आपके कार्मिक चीज़ों को balance करने के लिए तो ये तो मेरे अपने suggestions है जो कि काफी successful है जब भी मैंने अपने clients को ये suggestion दिये है वो काफी अच्छे होते हैं ये depend करता है आप पर कि आप इस suggestions को कितने अच्छे से accept करना चाते है तो anyhow reading में आपका है कि there is nothing to worry जो भी चीज़े हैं चाहे वो delay हो चाहे वो देरी से हो आपका काम बनेगा जरूर इसके अलावा इस साल आपको बहुत सारी career related opportunities काफी आएंगी business expansion की, alliances की, partnership की नए तरीके की business की या जो business आप कर रहे हैं उसमें expansion की इस साल आपके अच्छी opportunities के काफी chances है और जो तीसरा card है यह तो बहुत अच्छा card है big happy changes का जब आप महनत करेंगे चाहे delay जरूर हो आप यह देखेंगे कि जो साल का better half है the next half है that is quite better और उसमें आपको बहुत अच्छी flourishing opportunities भी आएंगी और इन opportunities में अच्छी बात यह है कि आपको money के साथ क्योंकि overall reading में आपकी money तो बहुत ही अच्छी आई है लेकिन money के साथ आपका experience और exposure काफी बढ़ेगा तो उस opportunity को आप overall एक change के तोर पे जरूर accept करें और यह जो आपके oracle card है इसमें यह जरूर आया था infinite abundance तो आपके abundance का prosperity का growth का card तो वैसे भी आपके reading में दो बार आया है और इसका meaning है abundance is pouring into your life अब आप कितना दिल खोल कर इस abundance को accept करते हैं gratitude के साथ भगवान को धन्यवाद करके यह आप पर depend करता है क्योंकि जितना आप gratitude दिखाएंगे उतना ही आप जितना आप शुकर गुजार होंगे gratitude का मतलब यह है कि जितना आप शुकर गुजार होंगे उतना आप देखेंगे कि आपकी चीजें बहुत ज़ादा बढ़ती हुई चली जाएंगी एक काड और है आपका distance thunder का इसका यह मतलब है कि आपको इस साल अपनी communication हर level पर clear करनी है चाहे वो personal relationship हो चाहे professional relationship हो चाहे job पर वो business हो या personal life में हो आप कोशिश यह करें कि आप अपनी बात सामने वाले को ठीक से समझा सके और उनकी बात भी ठीक से समझे judgment और assumptions के basis पर इस साल आप ना चले तो वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा और आपका जो शुरू में रस्ता है वो narrow path का है इसका यह मतलब है कि गली बड़ी पतली है लेकिन आप दीरे दीरे अपने महनत, हिम्मत, करेज के basis पर देखिए आपका एक card पहले भी आया था angel of strength का अगर आप हिम्मत, करेज और strength बना के रखेंगे तो आप इन सक्री तंग गलीओं से भी निकल जाएंगे अब गलीओं का मतलब यह नहीं कि actual की गलिया गलीओं का मतलब यह है कि उस समय से उस तंग समय से आप आसानी से निकल जाएंगे लेकिन धीरे धीरे अपनी movement धीरे धीरे अपनी चाल आगे आप बढ़ाते चाहिए movement को किसी भी situation में आप रोके नहीं चाहे कितने ही obstacle हाए, चितने ही challenges आए आप try करते जाए, आपका रस्ता खुलेगा जरूर क्योंकि reading में यह चीज दो बार clear है कि आपका रस्ता खुलेगा जरूर कोई भी अगर difficulty आएगी तो और यह मैंने आपको पहले ही बताया कि इस साल जितना आप भगवान को धन्यवाद देंगे gratitude देंगे, आपका काम उतनी ही जल्दी बनेगा और आप इस journey में बिल्कुल भी अकेले नहीं है आपके God Goddesses जिसको आप मानते हैं वो आपके साथ बिल्कुल इस journey में है और थोड़ा सा आपके matters में speed up जरूर होगा इस card का मतलब है life is speeding up कहीं आपको लग रहा है कि मैंने तो interview दिया, call नहीं आया call मुझे आई, मेरी बात close नहीं हुई मैं business में meeting करके आई, मेरी meeting complete नहीं हुई जो भी stagnant चीजे थी, जिसमें अभी तक कोई development, कोई movement नहीं हुई थी उसमें आप देखेंगे कि जैसे ही आपका year चड़ेगा, शुरुवाती दो-ती महीने में आपकी जितने भी आपके professional affairs हैं या personal matters हैं उसमें movement आ जाएगी, खासकर उन चीजों में जो चीजें रुकी हुई होगी बहुत time से और यह आपके fairy messages का card है, whom do you need to forgive ऐसा कौन है आपके जीवन में जिसको आपको माफ करना है क्या वो कोई relationship है, क्या वो कोई partner है, क्या वो कोई business partner है क्या वो कोई job है, क्या वो कोई employer है, क्या वो कोई peer है, साथ काम करने वाले colleague है आपके ex friends है, वो कौन है ये आपको ध्यान देना है क्योंकि ये एक fairy message है divine fairy message है कि जब आप दिल से अपने anger को और गुसे को निकाल देंगे तो आपकी असली development तबी होगी जब आप light feel करेंगे और बहुत लोगों के लिए ये एक बहुत ही लखी card है जो लोग single है और mingling के लिए ready है या वो सोच रहे है कि इस साल मेरी शादी हो जाए तो ये एक बहुत अच्छा good news का card है कि अगर आप बहुत समय से अपने जीवन साथी की खोज में है तो इस साल आपकी वो खोज समाप्त होगी और आपको आपके लिए एक अच्छा जीवन साथी ज़रूर मिलेगा you will have a very successful marriage this year if you are looking forward to a marriage और ती जाइतरी मंतर का जाब भी कर सकते हैं अगर आपको healing में support चाहिए तो आप हमें message भी कर सकते हैं paid processes होगते हैं आपके दिल को जो भी कोई बात बुरी लगी है उसके लिए आपको healing या अपने आपको light feel करना बहुत ही जादा जरूरी है और आप में खुद भी a healing touch है कोशिश क चाहिए कि आप अपने आपकी healing अच्छी कर सकें और जो crystal आपके लिए आया था इस साल जो आपको लगता है कि हाँ ये crystal मैं use करूँ तो मुझे काफी benefit होगा वो है rose course जनरली मैं लोगों को कहती हूँ कि ये recommended है अगर आप लेना चाहें लीजे नहीं लेना चाहें वो आपकी मरजी है लेकिन क्योंकि आपकी पूरी की पूरी रीडिंग में बहुत ज़ादा आया है कि आपको mental और emotional support की जरूरत है तो ये जो stone है rose course हलके गुलाबी रंका होता है ये आपको लेना ही चाहिए इससे आप या तो pendant के form में पहने या इसको bracelet के form में पहने ताकि वो आपसे touch ह होता रहे है जितना आप touch करेंगे उतना आपको healing energies मिलती हुई जाएंगी और इसका message भी यही है love life से related तो rose course आप जरूर ले ये अच्छे love life के लिए भी होता है और ये अच्छे healing purpose के लिए भी होता है अब चलिए हम आपके money cards देख लेते हैं money cards में सबसे पहले आपका card आया कि आपके लिए क्या चीज अच्छी है जब आप वो अपने मन से गवाही लेके अपनी inner wisdom अपनी अंदर की मन की बात सुनेंगे तो आप ये देखेंगे कि आपकी improvement होगी ही होगी और दूसरा card है mother earth का ये तो बहुत ये अच्छा और लग्की card है इस card का ही मतलब है कि हमें ध अधरती पर जिस भी प्रकार के financial सुख चाहिए requirements नहीं requirements तो आपकी वैसे भी normal पूरी हो जाएंगी कोई luxury, pleasure, special आप खरीदना चाहरे हैं कहीं घूमने जाना चाहरे हैं इस साल जो भी आपकी money से related इच्छा होगी luxury, pleasure या किसी भी तरीके की requirement को लेके आप पाएंगे कि वो ची nature में mountains की तरफ, rain की तरफ, river की तरफ जाएंगे तो वहाँ से आपको healing energies काफी मिलेंगी अपने मन दिमाग को शान रखने के लिए और जब हमने आपकी tarot reading करी थी तो इस साल आपकी tarot reading के card बहुत ही बढ़ी आए हैं सबसे पहला card है आपका major arcana का card जो की है chariot इसमें ये बता जान लगा देंगे तब आप ये पाएंगे कि आप एक ही direction में जब चल रहे हैं और सारी energy आपने लगा दी है तो ये संभव ही है कि आपको result positive मिलना ही मिलना है तो chariot का मतलब ये है कि आप में शमता है कि इर्द गिर्द जितनी आपकी चीज़े फैली हुई है, energies फैली हुई और किसी एक लक्ष की तरफ जो आपने तै किया है उस पर एक दम आकंकित कर दीजे, that means पिल्कुल पिन पॉइंट करके आप उस तरफ जाईए, energies को इकत्रित करिए, collect करिए और आप कोशिश करिए कि वो बिल्कुल पूरा एक ही direction में आप उसको लगाएं ताकि आपका target जो set है, जो intention set है कि इस साल मुझे ये करना ही करना है, वो 100% सफल हो और ये होना 100% possible है, बस आपका focus होना चाहिए और आप एक direction में आगे बड़े, रुकना नहीं है, चाहे कितनी भी तकलीफ आए, चाहे कितनी obstacle आए, चाहे कितनी परिशानी है, क्योंकि आपका number series ही 8 है, by birth ही है क आपको कोई भी चीज थोड़ी जादा मेहनत और थोड़े time से delay होकर मिलेगा, लेकिन ये Lord Shani का भी number है, तो इससे अच्छा number कोई नहीं है, क्योंकि Lord Shani अपने आप में Lord of Karma है, तो आप बस कर्म पे ध्यान देते चले जाएए, और Shani देव आप एक्रिपा करते जाएंगे, तो ये आपको इस बात का बिल्कुल ध्यान बखना है, दूसरा card है आपका page of wands का, wands होती है हमारी अपनी मेहनत, तो आप ये देखेंगे कि इस साल आपने जो काम किया हुआ होगा, पहले कभी किसी company के साथ, या किसी business किया होगा, लोगों ने जो आपका काम पहले देखा ह हुआ होगा, या किसी ने पाया होगा कि आप बड़े महनती, honest और sincere हैं, उसके basis पर आपको इस साल काम मिलने के बहुत जादा chances है, आपको message, phone, call, whatsapp, email, कुछ भी आ सकता है, कि उन्होंने आपका काम देखा, उन्होंने आपका काम परखा, या उन्होंने किसी से सुना कि आप ये काम ऐसा अच्छा करते हैं, तो इस साल जो आपको maximum opportunities मिलेंगी, वो आपके अपने काम की काबलियत के basis पर मिलेंगी, आपके word of mouth पर मिलेंगी, आपके काम के reference पर मिलेंगी, एक होती है जान पैचान में, आपको कुछ आता नहीं है और काम मिल जाता है, कि इस से जान काम में भी आप अपने काम से जाने जाएंगे, तो ये तो बहुत अच्छी बात है, कि आप अपने काम से जाना चाहरे हैं, तो काम से जब आप जाने जाएंगे, तो आपको काम अच्छा मिलेगा, और आप वो मांगे, पैसे भी मांग सकते हैं, और ये कार्ड तो अती उत् के सोर्सिस भी जरूर होंगे यू विल हैव मल्टिपल ऑपर्चिनिटीज तो गेट मनी हो सकता है आप किसी बिजनस में हो तो आप कोई फ्रीलैंस वर्क कर ले हो सकता है आप दो पार्ट ताइम जॉब कर ले या एक फुल टाइम जॉब कर रहे हैं और पार्ट ताइम कुछ में करें आप कुछ भी कर सकते हैं कहीं पर बैझार हो सकते हैं कहीं पर अपर फ्रीलैंस का काम कर सकते हैं कहीं कंसल्टन तो बहुत ही अच्छी reading है क्योंकि इसमें balanced है आपके काम की भी तारीफ है आपके पैसा भी available है और आगे भी बढ़ेंगे तो tarot reading आपकी बहुत ही बढ़िया आई है और आखरी के जब मैं message देख रही हूँ तो इसमें भी आपके तीन message है पहला message है heart healing दूसरा message है sunset और तीसरा message है secret sketches तो इन cards में हमें बताया है कि आपको इस साल थोड़े अपने दिल की healing करने की जो आपको चीज़े बुरी लगी हुई है आपको forgive करने की ज़रूरत है forget करना तो देखे तब ही possible है जब हम अपनी memory loss कर दें वो तो possible नहीं है तो forget करने का अच्छा तरीका यह है कि जब भ go let god इसको जाने देते हैं और भगवान इसे अपने आप देखेंगे जब आप बार बार अपने मन से ये बात कहेंगे तो आप यह देखेंगे आप natural way में अपनी भी healing कर रहे हैं और चीज़ों को let go कर रहे हैं जब आप चीज़ों को let go करना सीच जाएंगे तब आप देखे जो आपके जीवन में नहीं है, जा चुकी है, यह आपको नहीं चाहिए, आप उनसे अपने कॉड्स को कट करें, क्योंकि जितना आप अटैच रहेंगे, पेन आपका बार बार उपर उभरता ही रहेगा, और तीसरा कार्ड है आपका secret sketches का, जो हमें यह बताता है कि आपके सोच से मिले, यह अनन सोच से, मदद मिलनी चाहिए और आपका काम होना चाहिए, तो चलिए, अब हम यह देख लेते हैं कि इस साल के आपके lucky numbers कौन से हैं, तो आप जल्दी से अपना pen paper ले लिजे, अब यह जो lucky numbers हैं आपके, यह recommended हैं कि अगर आप इनको follow करें, और अगर आ numbers हैं, आप इनको note कर लीजे, और आपके दो तो angel numbers है, और एक आपका angel number है, वो है triple 2, 4 times 2, not triple 2, 2222, पहला angel number है आपका 4 times 2, तो आप google पर उस number को search करें, और उस पर जो message होगा वो आपके लिए है, और दूसरा angel number है, angel number 22, तो आपके यह दो angel numbers है, आप इसको google करें, message पढ़ें, और वो message आप समझने की कोशिश करें, अगर आपको लगता है कि वो message से आप resonate कर पा रहे हैं, आपको लग रहा है कि हाँ, आपके जीवन से related है, तभी उस message को आप अपने पास रखें, और आपक repeat कर रही हूँ, आपके single digit lucky number है, इस साल के number 2, number 5, number 6, number 7 और number 9, मैं दुबारा बोल रही हूँ, number 2, number 5, number 6, number 7 और number 9, यह आपके lucky numbers हैं, apart from your angel numbers, 4x2 and double 2, double 2 is a master number, energy का बहुत बढ़ा सोतर है, अप उस number को जरूर देखें, google जरूर करें, और मैं आशा करती हूँ कि यह साल आपके लिए बहुत सी खुशियां, abundance, prosperity, growth और fertility लेकिया है, I will see you next time very soon, have a very lucky new year, best of luck.